खबरशिवपुरी की 14 नमबर कोटी के पीछे से आ रही है, जहाँ साफ सफाइना होने की वज़े से काफी समय से गंदगी फैल रही है, यहाँ पर रहने वाले दुकानदारों का रहना भी अब मुश्किल हो गया है जहां कुछ दुकानधारों को डर लगा रहता है कि कहीं उने डेंगू मलेरिया ना हो जाए वहीं इस गंदगी से आए दिन कोई ना कोई बिमार पड़ रहा है यहां के लोगों ने इसकी शिकायत कही बार नगरपालिका सीमो से भी की लेकिन अभी तक कोई समाधान नहीं निकला है एक तरफ शहर में डेंगू अपना पैर पसा रहा है डेंगू का प्रकोब बहुत तेजी से शहर में बढ़ता जा रहा है यहां के रहने वालों की मांग है कि साफ सफाई जल्दी और सही समय पर हो जाए ताकि यहां की गंदगी से किसी को कोई भी बिमारी नहीं लगे जहां गंदगी का इतना अंबार लग जाता है कि आसपास के दुकानदारों को नीजी खर्चे से वह कच्रा उठवाना पड़ता है आखिर कब इस गंदगी से लोगों को निजात मिलेगी पूरा निजारिया है कि दी बोह मज़ा रही जाता है जाता है पूछो मत और गंदगी इतनी है पीशे के पूछो मत पीशे में कढ़ा होना मस्कुल होागा मैंने हैं सुबह मैंने एक मेंसेज टाइप लिए ता से बिलार तो नगरापाल का दुआरी है उनको मैंने मैसे टाइप गिया था फट वैसे कोई उनका वो रियक्शन आया नहीं है कोई रिस्पॉंस ही नहीं है दो तीन मैंने एक आज बार जाड़ू लगती है कभी कभा ये चाउदा नम्मर कोटी जानी मारते हैं इसकाइद आपने कहीं कि अपार दखते भी बोल लियों तो इसन वाई नहीं है ये कितने समय से एक गंदगी से आप जो दो तीर मेने दो हो जाज़ा आजा आज आपको क्या लग रहा है अब कर रहा है वो तो बीमारी फेल लगी है बस पीचे जो आजयते जो सामान वकिरा भी रखा हुआ है यहीं दरात कोई सब जाड़ा जिरी बताते हैं वो तो अथी पिर मन है ये इसकाल बरिये पीचे इसके टेलर बरेंगा इसकी शिकायद करने के बाब जूद भी कोई अलावी जाज़ों कर जान नहीं है अट वहीं संद्वाई नहीं है